नमस्कार दोस्तों, मैं विकास चौधरी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vikash Choudhary में। और किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आया हूं गांव सोरम में। सोरम का नाम आपने काफ़ी सुना होगा। यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी खाप चौपाल है, जैसा कि आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं। बुढ़ाना से, ठीक है, मैं आपको एड्रेस बता देता हूँ, बुढ़ाना से पड़ता है ये 10 किलोमीटर, जिला मुजफ्फरनगर में। ये लिखा हुआ है, देख लो यहाँ पर, ऐतिहासिक सोरम चौपाल। ठीक है जी। अब ये ministry of uni ministry of tourism के अंडर आती है। भाइयों, ऐसी चौपाल पुरी दुनिया मे नही है। कारण क्या है, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। देख लो, ये लिखा हुआ है ऐतिहासिक सोरम चौपाल स्वदेश दर्शन योजना पर्यटन विभाग के अंतर्गत ये आती है। भाइयों, कम से कम 500 साल पुरानी है ये चौपाल। इसके अंदर हम चलते हैं, ये देख लो। नीचे तो इसमें अभी इन्होंने डॉक्टर संजीव बालियान जी, जो कि यहाँ के केंद्रीय मंत्री है, इन्होंने नीचे टाइल इस पर लगवा दी है। मैं तो ये कहूँगा टाइल नहीं लगवाने चाहिए पुरानी धरोहर में, जो यहाँ था उसी को रेनोवेट करवाना चाहिए था। पर चलो ठीक है, जो भी किया अच्छा किया। ये देख लो, इस चौपाल की एक खास बात और है, इसकी जो आप ये नक्काशी देख रहे हैं, ये नीचे से लेकर ऊपर तक तिरछी होती हुई जाती है और आज तक इसका कोई भी पता नहीं लगा पाया। ठीक है जी। अब बात करते हैं पुरी दुनिया में ये फेमस क्यों है। ठीक है जी, चलिए अंदर भी चलते हैं और बात भी करते हैं। ये देख लो, फेमस भाइयों ये इसलिए है, जितनी भी जाटो चौधरियों की खाप है, जितने भी खाप के निर्णय होते हैं, खाप पंचायत होती हैं, जितने भी जाटो चौधरी की खाप के सदस्य हैं, यहीं से सब निकले हैं बन के। ठीक है जी। जो खाप का निर्णय होता है सर्वमान्य होता है, यहीं पर सारे फैसले सुनाए जाते थे, अभी भी सुनाए जाते हैं। ठीक है, जाटों की तो ये चौपाल है ही, और दूसरी बिरादरियों के भी यहाँ पर फैसले होते हैं खाप पंचायत के। देखिए हम इसके ऊपर आ गए हैं, ये देख लो, डाट की ये बनी हुई है। ये देख लो आप, यहाँ थोड़ा अंधेरा है, ये देख लो, ये आड़े हैं इसके, और बहुत ही गजब बनी हुई है भाई ये। ये देख लो, नहीं तो 500 साल में तो टूट फूट के गिर जाती है सब कुछ। ये देख लो, इस वीडियो की बहुत डिमांड आ रही थी, इस वजह से आज हम इसको बनाने आए हैं। ये, ये इसकी पहली मंजिल पर अभी हम हैं, दूसरी मंजिल पर भी चलेंगे और तीसरी मंजिल पर जाकर आपको पूरा सोरम भी घुमाएंगे। ये देख लो दरवाजे देखो कितने पुराने हैं इसमें, ठीक है जी। और अभी इसका रेनोवेशन बाकी है होना, अलॉट हो चुके हैं इसके 20 करोड़ रुपए इसमें लगाए जाएंगे। ये देख लो नीचे यहाँ पर टिकटॉक की वीडियो बना रहे हैं आगे जो स्थानीय युवा है टिकटॉक बना रहे हैं। ये देख लो नक्काशी, आप देख लो इसकी नक्काशी बेजोड़ है इसकी, ठीक है जी। और जैसा कि मैंने आपको बताया सर्व खाप की ये चौपाल है। जितने भी बड़े बड़े फैसले लिए जाते हैं खाप की तरफ से, समाज की तरफ से, यहीं हुए हैं सब, ठीक है जी। सोरम में, सोरम चौपाल, ऐतिहासिक चौपाल, अगर आप गूगल भी करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ये देख लो डिज़ाइन देख लो भाई आप इसका देख सकते हैं आप। चलिए थोड़ा और आगे चलते हैं। ये देख लो इधर से निकलेंगे। बात करें इसमें कमरों की तो इसमें 50 से 60 कमरे हैं, ठीक है जी। और इस वीडियो के बाद जब अगली वीडियो बनेगी तो ये रेनोवेट हो जाएगी, इसमें बहुत सारा पैसा लगाया जाएगा इसकी मरम्मत के लिए। ये आड़े देखो आप देख सकते हैं आप, बहुत पुरानी धरोहर है भाइयों सोरम में, ऐतिहासिक चौपाल। चौपाल बहुत देखी होगी आपने, चौपाड़ के नाम से भी इनको जाना जाता है गांव में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, पर ऐसी नहीं देखी होगी। देखो नक्काशी आप देख लो, बहुत ही बढ़िया आर्ट है इसमें। ये आप देख लो, इसमें दो काम किए गए हैं अभी सरकार द्वारा। एक तो नीचे टाइल बिछा दिया गया और ऊपर इसमें कड़ियाँ थी उसको तोड़ के लेंटर डलवा दिया गया। मेरे हिसाब से गलत है, ठीक है जी, क्योंकि पुरानी चीज़ों में अच्छे नहीं लगते, ऐसे लगता है जैसे चांद को किसी ने दाग लगा दिया हो, ठीक है। बाकी आप कमेंट करके बताना कि ये सही है। पुरानी चीज़ें तो मैं जो पुरानी चीज़ें होती हैं वही अच्छी लगती हैं। जैसे कि नीचे आप फर्श देख सकते हो, ये लखोरी ईंटों का है, यही अच्छा लग रहा है। अगर इसमें ये टाइल वगैरह लगा देंगे तो इतना बढ़िया भाइयों नहीं लगने वाला। ये देख लो, ये अच्छा लग रहा है। ये देख लो, ये मैं और ऊपर जा रहा हूँ इस पर। अब चलते हैं तीसरी मंजिल पर, ठीक है जी। चलिए ये आगे हम पूरे ऊपर इस पर, और ये है आपका यहाँ से दिखता है पूरा सोरम गांव। जाट बिरादरी इस गांव में ज़्यादा रहती है, मुस्लिम भी हैं। ये देख लो, इस पर लिखा हुआ है किसी भाषा में, क्योंकि 500 साल पुरानी ये चौपाल है। यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े जो भी शासक हुए हैं सब यहाँ पर आए हुए हैं, ठीक है। जो भी मंत्री बनता है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ना आए। इस चौपाल का बहुत ज़्यादा महत्व है भाइयों, ठीक है। ये देख लो पूरा गांव यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये सोरम गांव है, ठीक है जी। काफ़ी अच्छा गांव है। अर्थव्यवस्था इसकी खेती है, किसानी है।
इस एरिया में दो चीज़ सबसे ज़्यादा मशहूर है, एक तो सोरम की चौपाल और दूसरा नवाजुद्दीन सिद्दीकी का बुढ़ाना में घर। नवाजुद्दीन सिद्दीकी का भी भाई काफ़ी रुतबा है इस इलाके में, क्योंकि वो भी बुढ़ाने से ही आते हैं और बुढ़ाने के पास ये सोरम में ऐतिहासिक चौपाल है। चलिए नीचे चलते हैं। देख लो ये यहाँ पर ये आड़े लगाए गए हैं, बहुत ही है बड़ी है दीवार की अगर बात करूँ तो एक सवा फुट चौड़ाई इस दीवार की होगी भाइयों, ठीक है जी। और सोरम के ग्रामीण को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, ग्रामीणों को जो अपनी धरोहर को इतना संभाल कर संवार कर रखे हुए हैं, नहीं तो 500 सालों में तो अब तक ये खंडर हो जाती। ठीक है जी, देख लो क्या नक्शा है इसका बढ़िया, और इसमें गर्मी बिल्कुल भी नहीं लगती भाइयों, बहुत ही गजब बनाया है, वेंटिलेशन है, हवा आती रहती है इसमें चारों तरफ से। ये देख लो, ये पिलर इसकी सबसे बढ़िया सुंदरता का, सुंदरता को निखारते हैं। आप देख लो कितना बढ़िया लग रहा है इसमें, ये देख सकते हैं आप। ठीक है जी, चलिए नीचे चलते हैं। और इस साइड में आप देखो अभी भी इसकी चमक बरकरार है। पता नहीं ये जहाँ तक मैंने सुना पहले उड़द की दाल और दही का घोल करके सीमेंट होता था, पर जब ये बन, बनी है उस टाइम तो सीमेंट वगैरह नहीं था। अब आप मुझे कमेंट करके बताएं अगर किसी को नॉलेज हो, ये जो पेंट होता था पुराने ज़माने में किस चीज़ का होता था, उड़द की दाल और दही का होता था या किस चीज़ का होता था। ये देख लो हम नीचे आ गए हैं अभी, आपको नीचे से मैं दिखा रहा हूँ इसको। ये देख लो, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही गजब। ये देख लो भाई, आपके काफ़ी कमेंट आए विकास भाई सोरम की चौपाल के बारे में वीडियो बनाओ, इसीलिए मैंने इसको बनाना उचित समझा। अब आपकी जिम्मेदारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आने वाली वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं कौन-कौन सी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर आने वाली है, तो आप हमारे Instagram आईडी फेवरेट फार्मिंग पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। वहाँ मैं छोटी-छोटी क्लिप बनाकर डालता रहता हूँ। ये देख लो भाई, लखोरी ईंटों से बनी हुई है पूरी, ठीक है, सीमेंट नहीं है, लखोरी ईंट है और जी चूना है, और ये इस पे सारे पे ऐसी कड़ी थी पहले, ठीक है। ये देख लो। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये चौपाल, सोरम की ऐतिहासिक चौपाल आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। फ़िलहाल की वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलता हूँ ऐसी किसानों से संबंधित नई नई यूनिक जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू वीडियो देखने के लिए। अगर आपके पास भी कोई गांव किसानी से जुड़ी हुई संबंधित कोई जानकारी है, कोठी मकान हवेली की, तो आप हमें छियानवे नब्बे चौंसठ साठ तिरानवे पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। जो भी आपके पास जानकारी है उसका फ़ोटो वीडियो भेजें और हम आपके यहाँ वीडियो बनाने ज़रूर आएंगे और आपके गांव का नाम पुरी दुनिया में लहराएंगे। धन्यवाद।